है प्रेंडस में नूं सवागतिया आपका सुपब शिस्टर्स में और आज में बना रही हूं बिना अंडे के एक करी जी हां दोस्तों विल्कुल सरी सुना आपने आज मैं बना रही हूं बिना अंडे के एक करी तो लेट्स गेट स्टार्टेड बिना अंडे के एक करी बनाने के लिए मैंने लिया यहां पर 200 ग्राम पनीर इसको पैकेज से बाहर निकाल लेंगे और अब इसका वन थर्ड पार्ट एक अलग प्लेट में रख लेंगे इस पार्ट में मिलाएंगे हम थोड़ा सा कॉर्ण फ्लोर एक चुटकी हल्दी कलर के लिए और थोड़ा से नमक इससे हम बनाने वाले हैं अंडे का योग इसको हमें बहुत अच्छी से मिक्स करना है आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा ओल या फिर बटर का यूज कर सकते हैं मैंने इसे स्किप किया है इससे हम बनाने वाले हैं अंडे का योग तो यह पेस्ट हमको काफी स्मूढ चाहिए इसे हम अच्छी से मसल मसल के स्मूढ दो तियार करना है डो रेडी हो चुका है अब इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे इस तरह से हमें सारी बॉल्स त्यार करनी है योग रेडी हो चुके हैं इनको तब तरह हम अलग रख देते हैं और अब हम पनीर को ग्रेट कर लेंगे बचे वह पनीर को अच्छी से ग्रेट करना है साथ में इसमें बॉल आलू भी ग्रेट कर लेंगे इसमें मिलाएंगे एक चमच कॉर्ण फ्लोर एक चमच मैदा अधा शाष्ची अधा रेट कर लेंगे ने चाहिए अब यहां पर मिलाएंगे थोड़ा सा ओयल हमें ज्यादा नहीं मिलाना है बिल्कुल थोड़ा सा मिलाना है और इसको एक स्मूध दो में विदल देंगे अच्छा सा दो त्यार करेंगे काफी स्मूध दो त्यार हो चुका है अब इसके थोड़े बड़े सा इसके बॉल बनाएंगे इन बॉल से हम बनाने वाले हैं एक वाइट इसको चप्टा कर लेंगे और इसके अंदर फिलिंग करेंगे योग की धीरे धीरे अपने हाथों से इसको एंडे का शेप देंगे और इन एक अलग प्लेट में रखते जाएंगे सारे एंडे रेडी हो चुके हैं कितने क्यूट लग रहे हैं अब इन क्यूट से अंडों के ऊपर कॉन्फलार की कोटिंग करेंगे इनको अच्छे से कोट करना है कॉन्फलार से ताकि जब इनको फ्राइ करें तो यह क्रैक ना हो इस तरह से हम सारे अंडों को कोट करके और एक अलग प्लेट में रख देंगे शह साथ मिनट के लिए इनको सेट होने रख देंगे अब यह रेडी हो चुके हैं जब तक यह सेट होते हैं तब तक हम अपने लेसन प्याज और टमाटर की प्यूरी रेडी करते हैं यहां पर मैंने दो बड़े साइस के प्याज जो है मुटे मुटे चौप कर लिया हैं और इसके साथ ही मैं साथ आट लेसन एड़ कर रही हूं इन दोनों को एक साथ ग्राइंड कर लेंगे और यहां पर मैंने दो बड़े साइस के टमाटर लिया हैं इसकी भी मैं प्यूरी त्यार करती हो त्यों साथी मसाला त्यार करेंगे तीन चमछ मेने दन्या पावडर लिया है कि आधा चमछ हल्दी में कि आधा चमछ लाल मिर्च पावडर कि अधा चमछ गरम मसाला कंशुरी मेथी और ये कस्मिरी लाल मिर्च है इसका यूज में बाद में करूंगी ये कलर के लिए है और साथ ही मैं एड़ कर रही हूँ एक चमच बेशन बेशन से हमारी ग्रेवी में ठिकने साएगी इधर मैंने ओईल गरम करने रख दिया था ओईल गरम हो चुक है तो इसमें एक एक करके तो तो रहब जीए अंडव को डालेंगे अनटों को गॉल्डन ब्राॉण होने तक वाई करनाभ आप ऊडिए दिरे पलटना़ है इंको मति अज्मे सब्सक्राइब कर दोड़े गॉल्डन ब्राॉण हो चुके है तो चलिए हैब इनको निकाल लेते हैं अब इनको ट्रांसपर्ट कर देते हैं एक टिशू पेपर पर लग जाए और अब तो बड़े चमस्ट सरसों का तेल को तब तक गरम करना है जब तक कि इसमें से स्मोक नहीं आजाता तेल गरम हो चुका है तेल में से स्मोक आ रहा है तो आप हम इसकी लो को कम कर देंगे और इसमें अपना प्याच और लेसन का जो हमने मिक्षण टेयार किया था प्यूरी त्यार की थी उसको डालेंगे इसको हमें फ्राय करना है गोल्डन प्राउन होने तक बीच बीच में मिक्स करते रहेंगे नहीं तो है जल जाएगा प्याज जो अच्छा से गोल्डन ब्राउन बून चुका है तो इसमें टमेटो फ्यूरी एड़ करेंगे यहाँ पर थुड़ा सा नमक एड़ कर देंगे ताकि हमारा जो टमेटर की फ्यूरी है वो जल्दी से पक जाए आप चाहें तो यहाँ पर बटर का यूज़ कर सकते हैं बटर से इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा हो जाता है डबल हो जाएगा यहाँ पर मैंने कसूरी लाल मिर्च जो है वो डाल दी है उसको एड़ कर दिया है अब थोड़ा सा पानी डालेंगे मसालों ने ओईल छोड़ दिया है तो आप इसमें मसाले डालेंगे मसाले थोड़े ठीक लग रहे हैं तो थोड़ा सा पानी आइड करेंगे मसालों को ओईल छोड़ने तक प्राई करेंगे आप देख सकते हैं मसालों ने ओईल छोड़ दिया है तो आप पानी आइड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ग्रेवी अभी थोड़ी ठीक लग रही है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा और पानी आइड करूँगी इसको मिक्स करेंगे पानी में उबाल आ चुका है ग्रेवी में तो आड कर देंगे अंडे अब अंडो को धीरे से पलट देंगे दो तीन मिनट हमें इस ग्रेवी में अंडो को पकाना है ताकि अंडे जो है वो मसालों को एब्जोर्ब कर लें मसालों का टेस्मिन के अंदर अच्छे से आ जाए तो आप चाहें तो यहाँ पर इसे कवर करके भी पका सकते हैं बहुत ज़्यदा देर हमें इने नहीं पकाना है तो सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है देखा बिना अंडे के एक्टरी रेडी हो चुकी है कितने यमी दिख रहे हैं अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत बूलिए आज के लिए बस इतना ही मैं झाल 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 झाल